सदर विधान सभा क्षेत्र की तहट पड़ती ग्राम पंचायत बसूली के माच्रा नाले के निवासियों को जल्द ही परसाथ की दिनों में शेश क्षेत्र से कटने की समस्या से निचात मिलेगी वीरवार को वितायोग अध्यक्ष सत्पाल सिंग सत्ती ने करीब 35 लाख रुपए के लागत से तयार होने वाले पुल का शिला नियास किया और इस पुल को करीब 3 माह के भीतर बन कर तयार होने की भी बात कही इस मौके पर वित तायोग अध्यक्ष ने ग्राम पंचायत क्षेत्र में किये गए विभिन विगास कारियों का लेखा जोखा भी प्रस्तुत किया गौरतलम है कि इस क्षेत्र के लोगों द्वारा सडक मार्ग पर पढ़ते एक नाले पर पुल बनाने की मांग लंबे समय से की जा रही थी वहीं इस दोरान सत्पाल सिंग सत्ती ने कहा कि करीब तीन माह के भीतर इस पुल को बना कर जनता को समर्पित किया जाएगा उन्होंने बताया कि इस ग्राम पंचायत में प्रदेश सरकार के सहयोग से करोड रुपे के विकास यूजनाव को मूर्थ रूप दिया गया है उन्होंने कहा कि आने वाले समय में भी विधान सभाक शेतर की इस एहम ग्राम पंचायत को विक्सित करने में हर संभव योगदान सुनिश्चित किया जाएगा के अंदर काफी बड़ी मातरा में भार्टी जनता पार्टी के शार्शन में हुआ है रक्तर कनोनी से बसोली तक प्रफेसर धूमल जी के समय पर धाई क्रोड से हमने सड़क को बाया टेसी मला उसको पूरा किया था और उसी तरह से हम लोगों ने अभी नैश्चा हाईवे के नाते उनना से लेकर के मलाहात बसोली और तड़ाई तक लगवग एकत्ती क्रोड रुपे लगा करके सड़क को डवल किया और इसी तरह से बसोली गाम का जो महले नाडा पड़ता है उसमें सड़क नहीं होती थी जिस समाटल वहरी बाजपाई जी पदानमंतरी बने थे धो नहां के जो पीडल लुडी के हमारे अधिकारी हैं और ने डीपीर बनाई और इसका एस्टीमेट बनाया और इसका टेंडर हुआ तो लगवग 35 लाख रुपे में जे बन करके त्यार होगा और तीन महिन्ने में स्पूल को बना करके हम जंता को समर्पित करेंगे आप देख स्पूल की चारदवारी का मामला हो इस गाम के नरन्य जोवी डिवल्मेंट के काम है और बड़ी तेज गती से चलें लगवए एक महिना पहले हम लोग जहां पर आए थे जल शक्ती विवाग के माद्यम से एक पेजल जोजना का हमने शिला नयास किया है जल्दी उसको भी त देखा वाटर लेवल देखा तो उसमें 10-11 LTS पानी मिला उसको भी हम वाटर सप्लाई के नाते पेजल जोजना के नाते गाम को देंगे इस गाम में पानी की बहुत बड़ी समस्या है तो यह दो बड़ी जोजना है हम पेजल किशेतर में भी लेकर के आए हैं और हमारे साथ थी अगर आप लोग देखेंगे लिए प्राइमरी हेल्थ सेंटर जहां पर बंडा है लगवाग नब्यलाग रुपे से बनकर करके त्यार होगा ऐसे बहुत से काम इस गाम के अंदर हुए हैं जब से भारती जनता पार्टी गौर्मेट आई है और हम कोशिश करेंगे कि पं पंचायत को उनके सभी सरस्यों को और बेवागों के अधिकारियों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं धन्यावाद जाहें हिमाचल दस्तक टीवी के लिए उना से चंदर मोहन चौहान की रेपोर्ट